शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें जितना दूर रहेंगे उतना ही इनकी जिन्दगी बनी रहेगी और सेहत में परकत भी होगी इतने बर्सों के बाद आज तुम मुझे मिला है फूँसने के बजाए सीदे आग उगलने लगा अपने रिष्टे के बारे किस रिष्टेगी बात कर तेकिस रिष्टेगी है एक रोटी के बदले में तुमने मुझे चानवर बना दिया हर दाने का हिसाब तुमने मुझसे गुना खरवा के लिया अब ना कोई कर्ज है तुम्हारा मेरे उपर ना ही कोई रिष्टा है तुम्हारा मेरे साथ मैंने तेरे भूके और नंगे बच्पन को नई जिन्दगी थ बाप तु मैं बन चुका हूं सुल्तान एक बाप के दिलमे बेटे के लिए कितनी महबत होनी चाहिए यह मुझे तुम से समझने की जरुत नहीं है एक बाद तुम मुझे समझ लो आग के बाद तुमारा रास्तालग मेरा रास्तालग पाश्या चुर्म की दुनिया में आने के अन्गिनत रास्ते हैं लेकन यहां से बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं बच्पन से लेकि आज तक सिर्थ तुमने मुझे चाना है सुल्तान पहचाना नहीं मैं फैसला नतीजे की परवा करके नहीं करता आखरी पैसला कर चुका हूं इसलिए आखरी मर्तबा आया हूं तो बारा लोटके सिर्फ मेरी ही मर्जी से होता है कान रोकेगा मुझे पीछे मुड़ कर खुद देख लो हूं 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 थे अच्छान थे आखर एक वह थे आखर पार अच्छान थे तो की अ जो आखर आखर वह थे दो अगर आइप बाद्चा जिन्दा होता तो इसी समीर में तुम लगों के सिद्धा कर देता ये बाबू लोहर कहात है जिसमें बाद्चा से भी ज्यादा ताकत है लेकिन इस पे एक लगाम है जिसे इंसानियत कहते है जिसे ना तुम लोग समझते हो ना समझ पाओगे ये हादसा तुम लोगों के लिए इशारा नहीं मेरी तरफ से आखरी नसियत है नहीं अब्दुल को मारने की गलती मत करना वक्त ने बाद्चा की ताकत और खुबियों को और बढ़ा दिया है ये तो एक छोटा सा इंतिहां था जिन्दा बाद्चा हमार लिए बहुत एहमियत रखता है हमें उसकी बहुत जरूरत है और अब्दुल मैं हर हार में उसे लोटा कर वापिस लगा ये नमस्ते अंकिल नमस्ते बाबू लोहार ही रहते हैं हाँ आईए ना आईए आफ हम में वह अभी गरपर नहीं है आते ही होंगे अब बैठीस ऑने दो मैं आपकी ये तहां disp कितने साल कि आपड़्यू को सी समब्स टांड़ को कियो क्यूंकि मैं उने पूछता हूं पर उसे प्रेहम करता हूं आपने दिया बस इसलिए में आपने बाबा की तशवीर को भी बहुत संबाल करता हूं यह देखивается है मेरे बाबा दुनिया सबसे अच्छे वावा अगर में किसी चीज के वारे में सोच भी लेता हूँ तो मैंने से पहले ही ला रहे वह ऑप प्यार करते हैं मुझसे देखो ना हम गरीब है कि सारा महलाई गरीबों काई सब बच्य कान ने मैं तो suka देखा नहीं कि दुकान लो राद दिन भुण हुपते हैं का कि मैं पढ़ लिख सकूंँ उनके दोस्त है इंस्पेक्टर प्रधान को मुझे उनी की तरह नेक और इमानदार बनाना चाहते है कि अब आगा अंकल यह बाबा है बाबा ही है मैं आपको नाम पुछना ही बूल गया इंस्पेक्टर प्रधान इंस्पेक्टर प्रधान राजू अंदर जा शेरू बिले के जाओ शेरू कि बहुत प्यारा बच्चा है यह वह अच्छे और उचे संसकार इसे मिले हैं तुमसे कि अब बाबू लोहार दरसल साथ सालों से मैं एक मुझरम की तलाश करना हूँ इस इंतजार में तरक्टी के कई मौके आए और मैंने ठुक्रा दी इसलिए मैं इंस्पेक्टर था इंस्पेक्टर दी रह गया अगर आज मुझे लग रहा है जो कुछ मैंने खोया कि उसे कहीं जाना मैंने पालिया है हुसामने भगवान बुद्ध को देख रहे हैं हुसे धार्त एक रात अपनी पत्नी और बेटे राहुल को छोड़कर सत्य की खोज में जंगल में चला के वरसों बाद जब बुद्ध बनकर लोटे तो उनकी पत्नी अपने बेटे क साथ उनके पास महुची बहुत क्रोध था उनके मन में बहुत कोसा उन्होंने भगवान बुद्ध को क्या अधिकार था आपको एक बच्चे से उसके पिता को छीनने का क्या सोचकर आपने अपने पत्नी को त्याग दिया आपने ऐसा न्याए क्यों किया और तुम्हारा पती मैं सिधार्थ था इस बच्चे का पिता सिधार्थ था जो तुम्हें छोड़ कर गया मैं सिधार्थ था लेकिन आज जो तुम्हारे सामने खाड़ा है वो सिद्धार्थ नहीं बुद्ध है आत्मा बदल जाने से शरीर का कुई महत्व नहीं रहता बाबु लौहार बर्सू से मैं जिसे ढूंड रहा हूं वो कोई और है और आज इससे मिलके जा रहा हूं वो कोई दूसरा हूं मुझे माफ कर देना अब आज और हां तुम बाकर उधार का नसीब लेकर नहीं आयों तुमने अपनी एक स्मत खुद बनाई है तुम सच कहते थे बात्षा की फाइल बंद कर दो बात्षा तो कब का मर चुका है अब तुमने रोजों आसे फंक्षिन थोड़े होते हैं अब बच्छों के मुमी रडी आएंगे आप भी चलिया न मैं कभी जिन्दगी में किसी फंक्षिन में नहीं गया फिर आज जा कि क्या करूंगा और वैसे भी बहुत काम पड़े हैं तुझा मैं तेरे साथ रहूं न रहूं लेकिन मेरा शिवाद तेरे साथ हमेशा रहेगा कि अधी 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 राजू ए राजू कहां भागे जारे हूं देखे मैडम आपके साथ ना तुमेरा कोई रिष्टा था नहीं जुर सकता है बाबा के लाव मेरा इस दुनिया में और कोई नहीं है और उनकी खुशी से बढ़कर मेरे लिए और कुछ नहीं है इसलिए मैं आपसे हाथ चोड़के में दिकता हूं क्या इंदा से आप मुझसे मिलने की कोशिच ना करें मैंडम उपर सब लोग बोर्ड रूम में मीटिंग के लिए आपका इंसदार करें अब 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 खबर में लिए को मैंश की तब्यद खराब है तो आज मदस जे के इस फांशन में गाना कों गाएगा अरे अपना राजू भी तो अच्छा गाता है मदस जे पर गाएगा उसकी तो मा ही नहीं है वो क्या चारे मा क्या होती है